कागच में वो कब जारकंडी बनेगा। हमों कहते तो हैं अपने हैं आपको जारकंडी। वगर क्या हम 00 internist 2015 कागच में है। नहीं है, आज तक नहीं है। देश में यह अनुखा रज्जा है। जहां पर स्थान्य कौन है जारकंड का पता नहीं है। और तब से ही दोजार दो तीन से मेरा विदायन सबा कर प्रोसीडिंग देखा हुआ है उसी समय से ही भाशा अतिक्रमन शुरू हो गया था उसी समय से ही जो है सोच विचार चलने लगी थी कि भोजपुरी मगी महतली को कैसे गुसाएं अंदर ये तब से चल रहा है और 2011 में भ तरी ती उस समय अभी मैंने इन बारी बोलियों का मैंने विरोध किया था अठारा में रगुवर सरकार ने इनको गजट सब्सक्राइब नौटिफिकेशन में डाल दिया और जी जो खत्यानी और स्थानीता की बात करते हैं उन्होंने इनी भारी बोलियों को छेत्री बजाके हमारे जिरों में खुशा दिया इस दे बड़ा अपमान कुछ हो सकता है क्या इस दे बड़ा हमारे हक का हनन हो सकता है क्या और तो और जो ये गलत वैसले लिए गए कि इन छेत्रिव भाशों बोलियों में दस्वी और बार्वी की जो बोर्ट की परिक्षा भी होगी तो जो भोजपुरी मगही अंगिका में जो बोर्ट परिक्षा देगा और जब इतना विरोत के बाद मैथली को भी गुसा दिया तो अब उसमें जो वो बार्वी की बोर्ट देगा तो वो तो जिला से लेके आपका राजस्तर की सारी नौकरियों में अपना हक जता लेगा तो फिर जारकंडी के लिए बचा गया क्या इसी दिन को देखने के लिए हमारे पुर्वजों ने बलिदान दिया संगर्ज किया अपना खून पसीना एक किया तो यह हमारे अपने पुर्वजों का अपमान है हमारे अगवाओं का अपमान है इस भूकन में हमारे जो पुर्वजों ने अंग्रेजों को गुटने टेकने पे मजबूर किया मगर आज हम लोगों को अपने ही लोगों से लड़ना पड़ रहा है अपने हक अधिकार के लिए जिनको हमने बरोसे भी बिठाया उन्होंने हमारे साथ विश्वास घात किया इतने दिन तक तो पेट पे जुरा भोका अब सीधा पेट पेट पे जुरा भोक दिया हम लोगोंने तो क्या utilizar अन्याय बर्दाश्च करेंगे क्या सरकार को हमारी मांगों को नहीं मानना चाहिए तो वो इतना समय क्यों लगा रही है हम यही पूछने आएं सरकार से यहां पर और वो भोल रहे हैं कि वो अभी तक अध्यान कर रहे हैं यह इनका जो है इस तरह की टाल मोटोल की जो भाशा है और इनोंने पांच भी कि अनुसूची के राज्ज में तेरा जिरा में जिसमें रांची जिरा भी आता है यहां पर तेरवी और चौथी वर की नौकरियों में स्थाने को प्रात्मिक्ता देनी की बात थी उसको भी पी आयल के आलोक में हाई कोट के आदेश पे सरकार ने तुरंत जो है चिठी जारी की कि अहरता आप खतम की जाए तो क्या फिर इस राज्ज में जारकंडियों के लिए कुछ बचता है क्या नहीं बचता है तो अब जारकंडी क्या करेगा जैसे आज आज आप लोग सब इतनी दूर दूर से हमारे माता हैं बेहने दीदी भाई बेहन लोग कहां कहां से नहीं आये हैं जिदर गुमाई है पूरा जारकंडा चड़क पे उतर आया है अपने हक अदिकार की मांग कर रहा है मगर मुख्य मंत्री जी के तरफ से कोई भी जो है सकरात्म कोई भी मेरी तब्यत दो तिन दिन से मेरी तब्यत बहुत कराब थी मगर अंदोलन में हिस्सा बनना था और यह आप लोगों का साथ देना था हमको तो इसलिए हम आए आज और हम लोग जो है अपनी लड़ाई तब तक हम लोग इसको रुकने नहीं देंगे जब तक हमारे अधिकार हमें हमारा मान समान हमें यह सरकार हमें नहीं देती है नहीं तो उल्गुलान का जो नारा अबुआ दिसुम अबुआ राज का जो नारा हमारे जो जो हमारे पुरवजों ने दिया हमें बिर सहाबा ने दिया हम लोग उसको सच होते हैं वो दिखाएंगे और यह ताकत है जारकंडी की जब वो एक बार उट जाता है तो वो फिर अपनी लड़ाई लड़के अपना हाकत गिदार लेके ही उदम लेगा जै जारकंडी एक ता जिन्दाबाद बीर शहीद अमर रहे हमारे अगुआ अमर रहे आदिवासी मूलवासी एक ता जिन्दाबाद अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले